क्रिकेट को देश का सबसे सर्वशरेश्ट क्रिकेट म्यूज चानल एशिस के तीसरे टेस्ट मैच में इंगलिन के जीत और बेंस्टोक्स की अवश्वसनिय पारी ने टेस्ट फॉर्माट को एक बार फिर क्रिकेट के सबसे सर्वशरेश्ट अनुवफ के तौर पर खड़ा कर दिया है टी-20 और ODI के मुकाबले तीसरा टेस्ट मैच इस बात का सबूत था कि क्रिकेट में हर एक खिलाडी के योगदान की भूमी का रहती है जीत में और हर एक खिलाडी को एक मैच में पूरा मौका मिलता है वापसी करने का इस दौर जब T20 क्रिकेट और IPL के कई अडिशन्स हो चुके हैं उससे कई नगए बढ़ावा मिला है टेस्ट क्रिकेट को और Ben Stokes के पारी उसी दौर का नतीज़ा है यह जानते हुए कि मौजूदा इंडिया ने एक असान से जीत दर्च की है मगर अगले मैच वेस्ट इंडिया को हलके में नहीं ले सकते हैं और तो और उन्हें इस मौके का भरपूर फायदा उठाना होगा क्योंकि जैसे जैसे वर्ल्ट टेस्ट चैंपियंशिप करीब आएगा वैसे वैसे उन्हें अपन पंद को भी रविंद्र जडेजा के साथ साज़दार्या खड़े करने की काबिलत रखनी होगी भारत की टेस्ट बोलिंग लाइनप कुछ अच्छी फॉर्म में नजर आ रही है और दूशे इनिंग्स में जस्प्रीद बूमरा की स्पेल इंगलेंड और ऑस्ट्रीले के के लिए एक अच्छी खबर है ताज़ब के बाद दूए है कि इंडिया ने वेस्ट इंडीज को लगाता है बाइस टेस्ट मैचेस में हराया है और इसके बाद वेस्ट इंडीज को किसी चमतकारी परफॉर्मेंस ही इस महत्वपूर्पूर्ण श्रिंखला में वापस ला सकती है नगर दोस्तों यह टेस्ट क्रिकेट है और यहां कुछ भी हो सकता है हमसे ज्यादा टीम इंडिया इस बात को एहमियत देती है और यह इस बात का पक्का सबूत है कि अगला टेस्ट मैच बेहत रुमांचक होने वाला है